अस्सलाम वालेकुम मैं हूँ urooj cook with urooj में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में बना है बहुत ही मज़ेदार caramel cake. आइए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तीन अंडों की सफ़ेदी ली हमने, एक जर्दी थी चिपकन, वो ज़बरदस्ती आ गई है चिपक कर, कोई गल नहीं जी, बीट कर लेंगे दो से तीन मिनट। अच्छे से बीट कर लेंगे, फूल के झाग जैसा हो जाए। दो से तीन मिनट के लिए बीट करेंगे। देखिए अच्छे से बीट हो गया। अब इसमें शामिल करेंगे अंडों की जर्दी, जो हमने अलग से निकाल के रख ली थी पहले से। अब अंडों की जर्दी को शामिल कर देंगे। अंडे की जर्दी डालने के बाद भी अच्छे से दो, दो से तीन मिनट के लिए बीट करेंगे। अच्छे से बीट कर लिया हमने। अब इसमें शामिल करेंगे हाफ़ कप शुगर पाउडर और हाफ़ कप ही हम ऑयल शामिल करेंगे इसके अंदर। शुगर पाउडर और ऑयल डालने के बाद भी अच्छे से बीट करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। अब शामिल करेंगे वन टीस्पून वनीला एसेंस। अब शामिल करेंगे इसमें one teaspoon baking powder. Baking powder शामिल करने के बाद अगेन बीट करेंगे इसको, अच्छे से बीट कर लेंगे। एक कप हमने लिया मैदा। मैदे को डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और फोल्ड करेंगे। एक साथ सारा मैदा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और हल्के हाथों की मदद से फोल्ड करते जाएंगे। बाकी का सारा बचा मैदा डालेंगे, अगेन फोल्ड करेंगे। ये हमने मोल्ड को ग्रीस कर लिया है। अब बैटर डाल देंगे सारा इसमें। सारा बैटर अच्छे से फैला देंगे मोल्ड के अंदर। सारा बैटर डाल दिया हमने। सारा बैटर डालने के बाद अच्छे से हल्के हाथों से इसको टैप करेंगे ताकि अच्छे से मोल्ड के अंदर सेट हो जाए बैटर, ऊंचा नीचा ना हो। लेवल बराबर करने के लिए अच्छे से हल्के हाथ से टैप करेंगे। पतीला लेंगे एक बड़ा सा और थर्टी टू फोर्टी मिनट के लिए इसे बेक करेंगे। कवर कर देंगे तीस से चालीस मिनट के लिए। केक हो गया रेडी, देखें बिल्कुल अच्छे से पक गया, टूथपिक हमारी साफ आई है बाहर। अब निकालेंगे एहतियात से, बिल्कुल एहतियात से निकालेंगे, हाथ वाथ ना जले ताकि बिल्कुल भी। केक को कट कर दिया हमने, बहुत आराम से उठा लेंगे। देखिए आराम से, देखिए कितने अच्छे से बनके तैयार हुए, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट मुलायम। आधा कप क्रीम लिए, अब इसे अच्छे से फेंटेंगे ताकि ये फूल के बहुत सारी हो जाए।
देखिए गाइस, देखते ही देखते कैसे क्या हो गया। तैयार है क्रीम। अब लगाएंगे। आधा कप डालेंगे चीनी पैन में। मीडियम फ्लेम पे बनाएंगे बिल्कुल कैरेमल। कैरेमल तैयार है। अब इसमें दूध शामिल करेंगे आधा कप। अच्छे से पका लेंगे कैरेमल के साथ दूध को। कैरेमल तैयार है, अब इसको निकाल लेंगे।
अब क्रीम में शामिल करेंगे कैरामल। दो चाय का चमचा कैरामल डालेंगे। अगेन बीट करेंगे।
हाफ कप शुगर सिरप लिया है। केक को शुगर सिरप पिलाएंगे। हर तरफ अच्छे से शुगर सिरप फैला देंगे ताकि केक हमारा मीठा मीठा सा हो जाए। क्रीम लगाएंगे, क्रीम टाइम हर तरफ अच्छे से क्रीम लगा देंगे। अगेन शुगर सिरप पिलाएंगे, हर तरफ अच्छे से शुगर सिरप फैला देंगे। अगेन क्रीम लगाएंगे, जल्दी जल्दी लगाएंगे, हर तरफ क्रीम लगा देंगे। देखिए केक तैयार है। आप अपनी पसंद के फ्लावर बनाएंगे। आपका जैसा भी दिल चाहे, जिस स्टाइल की नोज़ल लगाना चाहे उस स्टाइल के फ्लावर की नोज़ल लगा लें। मैंने फ्लावर की नोज़ल लिए फ्लावर बनाऊंगी। कैरामल डालेंगे, कैरामल को अच्छे से फैला देंगे केक के ऊपर। फूलों के साइड साइड में डालेंगे अच्छे से। आंसू बना लेंगे कैरामल के। बीच में थोड़ा मुझे खाली खाली लग रहा है, मैं एक फ्लावर और बना दूंगी, आप चाहें तो ना बनाएं। माशाल्लाह से हमारा कैरामल बन के तैयार है। बनाएगा इंशाल्लाह आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो।